एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, यहाँ आपको electric vehicle से जुड़े लेटेस्ट अपडेट मिलते रहते हैं। आज हम बात करेंगे भारत की पहली high end electric car HYUNDAI KONA, जिसको 2019 में नाइन्थ ऑफ जुलाई को लॉन्च किया गया था। और ये भारत की हाईली एफिशिएंट और एक लॉन्ग लिस्ट ऑफ फीचर्स वाली इलेक्ट्रिक कार है। और अब एक नया अपडेट निकल कर आया है कि HYUNDAI KONA electric के अपडेटेड वर्जन को लॉन्च करने की प्लानिंग कर रही है, जिसमें इसका इंटीरियर एक्सटीरियर के साथ नए फीचर भी ऐड होंगे। इसी साल 2021 में आने वाले महीनों में इसको लॉन्च किया जाएगा। पहले बात कर लेते हैं एक्सटीरियर से। इस नए मॉडल में new LED day time running day time running light रहेगी, जिसमें stylish triple array LED light headlamp भी मिलेंगे। जो एयर इंटेक था उसको थोड़ा सा छोटा किया गया, लोअर किया गया है और ड्यूल टोन रूफ आपको यहाँ मिलेगी। वहीं अगर इंटीरियर की बात करें तो इसमें नया साढ़े दस इंच का infotainment touch screen infotainment system आपको मिलेगा। इस बार हीटेड सीट्स की ऑप्शन दी गई है, अपग्रेडेड ब्लू लिंक कनेक्टिविटी, जो उसका कनेक्टिविटी फीचर है उसको और ज़्यादा अपग्रेड किया गया है, बेहतर किया गया है। रिमोट चार्जिंग का फंक्शन दिया गया है, ब्लाइंड स्पॉट असिस्टेंस जैसे सेफ्टी फीचर भी ऐड किए गए हैं। बैटरी पैक सेम रहेगा वही 39.2 किलोवाट आवर का, और जो मोटर है वो 136, 136 एचपी की पावर जनरेट करती है। वहीं अगर रेंज की बात करें तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रेंज वाली इलेक्ट्रिक कार है करंटली, साढ़े चार सौ किलोमीटर से ज़्यादा, 452 किलोमीटर की रेंज यहाँ कंपनी क्लेम कर रही है। प्राइस तकरीबन तेईस पॉइंट एट थ्री, तेईस लाख तिरासी हज़ार के आसपास इसका प्राइस निकल कर आया है। दोस्तों, भारत में पिछले साल 2020 में KONA electric की सेल फिगर कोई ज़्यादा अच्छे नहीं रहे थे। शुरू जब ये लॉन्च हुई थी 2019 में, तब शुरू के मंथ में काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स था, बट 2020 में सिर्फ 183, एक सौ तिरासी यूनिट ही इसके सेल हो पाए। और अगर मार्केट शेयर की बात करें तो रफली चार, साढ़े चार परसेंट के आसपास मार्केट शेयर बनता है इसका। उम्मीद करते हैं जो नया अपडेट, जो वर्जन है एक्सटीरियर इंटीरियर नए अपडेट के साथ जो लॉन्च किया जाएगा, उससे जो इसके सेल फिगर है वो इंक्रीज होगी। लेकिन दोस्तों, मेरा मानना है कि ज़्यादा बेहतर रहेगा अगर HYUNDAI KONA का एक अफोर्डेबल मॉडल भी लॉन्च करे, जिसमें रेंज तो सेम रहे लेकिन वो फीचर्स को कुछ कम कर कर लग्जरी टाइप जो फीचर्स हैं उनको कम करके एक थोड़ा सा अफोर्डेबल 20 लाख से नीचे अगर इसका प्राइस लेके आती है तो मेरा मानना है कि इसमें अच्छी खासी जो सेल फिगर है अच्छा खासा इंक्रीज होगा। तो ये था आज का अपडेट। प्रॉपर लॉन्च डेट जब क्लियर होगी तो बिल्कुल आपके साथ दोबारा अपडेट शेयर करूंगा। आपका क्या कहना है, जो मैं लास्ट में कहा कि अगर सेम रेंज के साथ कुछ कम फीचर के साथ एक अफोर्डेबल मॉडल लॉन्च किया जाता है तो क्या आप, अगर 20 लाख से नीचे इसका प्राइस जाता है बेस मॉडल का, तो क्या आप HYUNDAI KONA को खरीदना चाहेंगे? जो भी आपकी राय है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।